कि नमस्का दोस्तों स्वागत है आपका गवर्ण टेविकेशन में मेरे नाम है जितिद्र आप सबका स्वागत करता हूं और इस वीडियो में हम कुछ डाउट कुशन फेजे गए तो वह हम देख रहे हैं काफी आसन से कुशन है और कुशन मैं करा चुका हूं ऐसा नहीं है त हम तो आप आपस्षा ना भीजा करें तो चलिए सब्सक्राइब करते हैं जैसे कि पहला कुशन दिया हुए है कि दो पूरे से एक निष्च दूरी तय करते हैं एक चार किलोमेटर पे दिगन्टा दूसरा पांच किलोमेटर पे तर घंटा की चाल से चल रहा है तो दूसरा पहले से आदे हंटा जल्दी पहुंच जाता है तो दूरी गयात करनी है काफी आशन सा कुष्चन है देखो यहाँ पर अगर बात करें तो distance बराबर क्या होता है आपको यहाँ पर speed दी हुई है और time दिया हुआ है तो आप क्या करो देखो निश्चे दूरी यानि दूरी दोनों की बराबर है तो मैं क्या कर सकता हूं एक कर सकता हूं की क्योंकि यह तरशल डिस्चेंस का यह फ़रूमूला तो है तो मैंने यहाँ पर दोनों को बराबर कर दिया अब यहाँ पर बोला गया है कि पहला जो है वह चार किलोमीटर और कितने बतलब टी टाइम में वह कहुंच रहा है और दूसरा क्या कर रहा है पा ज़ाब देखोगे यहाँ पर कि कितना हो जाएगा यह फूल टी इकोल टू फाइब टी माइनस फाइब वाइटी फाइव ट्वाइव आप टू ओके पांच वटा दो तो फॉर्टी इदर आएगा तो फॉर्टी में से 40 चला जाएगा तो कितना हो जाएगा ती बचेगा औ और यह आ जाएगा तो समय जो निकला दाशल वो निकला पांच वटा दो अब डिस्टेंस आपको पता है डिस्टेंस बरावर क्या स्पीड इन्टू टाइम इस्पीड कितनी दिए चार और टाइम दिया हुआ है टी तो यहां पर पांच वटा दो लख दूंगा मैं और यह कि तो कितना जाएगा चार और बच्छे में दो है तो चार सब्सक्राइब दो से चार कट जाएगा तो लिए अगर आप्स कुश्ट्छ नहीं बन रहाए तो आपके लिए थोड़ा मुस्किल है आपको काफी मैनद करने की जरूवत है तो देखो यहां पर बोला गया है कि एक मांचित्र के पहमाने पर क्या हो लागया है कि 1.5 वाइब फाइब 5.4 किलो मीटर जो है वो दरसल 0.6 सेंटिमीटर दरसा रहा है ओके और यदि मांचित्र पर दो बिन्दों की बीच की दूरी दी हुई है 32 सेंटिमीटर तो उनके बीच की बास्तिक दूरी क्या होगी क्लो मीटर में निकाला हुआ है आपको पता है कि 5.6 सेंटिमीटर जो है किसके बरावर है 5.4 किलो मीटर के तो यहां से मैं यह दसमलब से दसमलब खाड़ दूँगा और 6 नाम 49 बर जाएगा तो एक सेंटिमीटर बरावर कितना हो जाएगा 9 किलो मीटर अब यहां पर बोला गया है कि 35 सेंटिमीटर है जब एक सेंटिमीटर 9 किलो मीटर के बरावर है तो 35 सेंटिमीटर कितने बरावर जाएगा 35 मैं 9 का मल्टिपलाइ करोगे तो कितना जाएगा नो पंज पैतालीस अंस लगा चार और नो सत्ताइस और चार इकतिस तो 315 किलोमीटर तो इसका अंसर हो जाएगा सेकेंड ऑप्शन चलिए नेक्स वेशन देखते हैं नेक्स वेशन में क्या कहा गया है कि आप्टर गोईंग थ्री वाई फोर्थ ओप माई चैनरी आई फाउंड देट आई हैब कवर्ड शोला किलोमीटर हाउ माई जैनरी इस्टिल लैप यानि उसने बुला है कि मैं कुछ दूरी की जो है वो तीन बटा चार दूरी चल लेता इतने में तो यहां पर टूरी या एक सिल लिस कितनी हो जाएगी यह तरसल टूरी है और इतना चल चुआ है तो यहां पर देखोंगे 16 इंटू 4 बटा 30 यह होगी टूरी इटेन्स टूरी बचा कितना है आप देखोंगे इससे 3 बटा चाह तो चल ई हिचुका है तो बच तो आप देखों कि चार से चार कड़ जाएगा इकतना आ जाएगा तीपंजा पंदरा और तीन यानी पांच सभी एक बटा तीन जो है इस कंसर आजाएगा फ़स्ट आप्शन जो है इस कंसर हो जाएगा चलिए अगले question में क्या कहा गया है कि अब यही देख लो ये भी आसान सा question है इसमें आपको कुछ करने की जरूत नहीं है देखो यहाँ पर क्या कहा गया है कि 486 के साथ एक लगतम संख्या को गढ़ा करने एक पूरबर्ग कराप्त किया जाता है तो वो पूड़ बर क्या होगा दरसल तो आप क्या करो पहले जो 480 है इसको तोड़ लो तो जैसे कि मैं यहाँ पर 6 से डिवाइट करता हूँ पहले तो 6 एक बार जाएगा एक बार जाएगा इंटू 6 अब आप देखो कि इसमें यह तो नौ का स्क्वेर हो रहा है तो नौ बार आजाएगा अब यहाँ पर मुझे 6 से मल्टिप्लाइ करना पड़ेगा तभी तो इन में से 6 का कॉमन आएगा तो 6 से मैं इदर मल्टिप्लाइ करूंगा तो यहां से रूट लूँगा तो 6 आ जाएगा तो इकतना हो जाएगा नौ चक्वान तो 54 जो है इसका अंसर आजाएगा इतना सा कुशन था एक लाइन का भ भार दिया हुआ है और इसकी आपको रिंज निकालनी या नि पराश निकालनी है तो जब भी आप से ऐसे कुश्यन पूछे जाए तो आप क्या करना है जो नंबर दिये हुए हैं उनको इंक्रीजिंग ओर्डर में जो है वो एजस्ट कर लो तो आप जब इसे है कि दीको कुँछ है यहाँ पर सबसे बड़ी संक्या झो यहाँ पर 104 और सबसे चोंकिया यहाँ पर आप देखोगे तो जो है ।щ ने निकल लाती है तो दो सो चार मैंसे जब 69 अब घटा होगे तो कितना बचेगा यह यह बचेगा 135 तो इसका अंसर आजाएगा सेकंड ऑप्षन चलिए नेक्स विशन देखते हैं यहाँ पर का गया आगा है कि एक चाय की ब्यापारी को चाय 40 रुपे प्रती किलोग्राम बेचने पर 10 परसेंट का हानी होती है यदि उसकी कुल हानी 80 रुपे होती है तो उसके द्वारा बेची गई चाय की मात्रा की गणना की जाएगी सबसे पहले आपको यहाँ पर कॉस प्राइज निकालनी पड़ेगी तो कॉस प्राइज क्या से निकाल होगी आप देखा है आप में यहाँ पर बोला गया है कि वह 40 रुपे की जब बेच रहा है यानि सेलिंग प्राइज जो है वह 40 रुपे है और इसको लॉस हो रहा है 10% क तो यहां से आप cost price निकाल सकते हो, cost price हो जाएगी यहां पर 40 into 100 upon 90, ओके तो यहां से आप देखोगे कितना हो जाएगा, 400 बटे 9, अब आगे क्या बोला गया है, कि यदि उसकी कुल हानी 80 रुपए होती है, तो उसके द्वारा बेची गई, चाय की मात्रा की गणना कीजिए, अब देखो, यह तो है उसकी cost price है, इसने बेची है, 40 रुपए में, तो इन दोनों का जो difference है, दरसल यह दिया हुआ है, 80 रुपए, तो जब आप इन दोनों का difference निकालोगे, 400 बटे 9, माइनस 40 का, तो यहां पर आप देखोगे, यह माइनस, तो आप देखोगे, यह कितना ह तो 40, 69 जो है, इसका difference निकला, पर यहां पर क्या लिए दिया हुआ है, कुल हानी जो यह वाशी की हुई है, तो 80 equal to कर दूँगा, तो यह कतना हो जाएगा, यह हो जाएगा, दो बार जाएगा, और 9 तूना 18, तो 18 किलोग्राम जो है, वो चाय की मात्रा होगी, तो इसका answer आ बर्स में प्राप्ट साधान ब्याज में अंतर 20 रुपए है, तो बैंकों की ब्याज दर में पितिशत में अंतर क्या होगा, काफी answer question है, आपको पता है, simple interest वराबर क्या होता है, P into T into R upon 100, यह होता है, आपको principal दिया हुआ है, 8,000, time दिया हुआ है, दो बर्स, और आपको rate of interest निकालनी है, दोनों का अंतर जो दिया हुआ है, वो 20 दिया हुआ है, तो अब देखो कि यहां पर, अगर मैं यहां पर बात करूँ, तो देखो, 8,000 into 2 into R1 upon 100 minus, 8,000 into 2 into R2 upon 100, यह कि कि बराबर है, 20 रुपए के बराबर है, दोनों का जो है, जो simple interest यहां पर दिया हुआ 20 रुपए, तो अब देखो कि यहां पर यह कितना हो जाएगा, यह हो जाएगा, 160 R1 minus 160 R2, यह आ जाएगा, बराबर क्या है, यह 20 के बराबर है, तो 160, 160 यहां से यह निकल आएगा, common, तो 160 into R1 minus R2 equal to दिया हुआ है, 20, तो अब देखोगे, R1 minus R2 equal to 20 बटा 160, तो यह कितना हो हो जाएगा, एक बटा 8, परसेंटेज में निकालना है, दोनों का डिफरेंस है, तो एक बटा 8, दरसल कितना होता है, एक बटा 8 को जब आप होगे, तो यह चाहिएगा, साड़े 12 परसेंटेज, बस इतना को इस कुशन में करना था, आपको, इस कंसर आ जाएगा, थार्ड चलिए, नेक्स कोशन देखते हैं, नेक्स कोशन में क्या कहा गया है, कि एक की आयू, उसके पुत्र की आयू की 6 गुनी है, एक की पिता की आयू, उससे 40 वर्सा दे गया है, तो उन सब की कुल आयू, 118 वर्स है, तो एक की आयू कितनी होगी, यह भी कुशन में करा चुका ह तो आप देखे यहां पर क्या बोला गया है पहले एक ही वाईयू दी है उसके पत्र कायो की शैगुनी तो मैंने इस तरीके से S को संसे रिनोट कर दिया है और A को जो है यह से रिनोट कर दिया है अब एक ही पिता की आईयू उससे कितनी है 40 वर्स अदिक है तो मतलब अगर मैं 40 जो वर्स है A में जोड़ दूँगा तो उसकी पिता की आईयू की बरावर हो जाएगी बागी यहां पर तीनों का जो है योग दिया हुआ है 118 तो यहां देखो कि यहां पर A प्लस फादर प्लस सन इक्वल टू 118 बस यहां से इनकी वैल और F ही जगह A प्लस 40 रख सकता हूं तो मैं यहां पर रखूंगा A प्लस A Y 6 प्लस A प्लस 40 एक्वल टू 118 तो यह 2A हो जाएगा यहां से कटा दूँगा यह 40 दर ले जाके नहीं मानिस कर देता हूं इसमें से 118 मैं से तो कितना हो जाएगा 78 और यहां पर क्या बचा 2 प्ल प्लस A Y 6 एक्वल टू 78 तो आप देखो कि 6 दूनी 12 एक 13 तेरा वाटे 6A हो जाएगा यह तो बराबर कितना है 78 के तो तेरा छेंग अठतर 6 बार गया और 6 दर है तो 6 से मल्टिप्ला हो जाएगा तो A इक्वल टू आ जाएगा 6 इंटू 6 इक्वल टू 36 बस इतना था आपको इसको में करना था तो इसका अंसार आ जाएगा 36 बस चली नेक्स विशन देख लेते हैं यह कुशन दो आ रहा हो गया रिपीट ओके तो यह वाला हम देख लेते हैं इसमें क्या कहा हो गया है कि एक खच्चा के बीच बच्चों कुई ओसत आयू 12 है यह 13 हो जाती है जब उस सबसे पहले यहां पर देखोगे आप पहले कितने थे बारा थे और शट जो है बुबारा थी मैंने माल लेता है जो स्टूडेंट है उनकी जो संख्या है वो एक्स है तो टोटल जो और शट तो दी हुए 12 लेकिन आपको अगर मैं यहां पर टोटल सबकी आयू जोड़ देत हूं या निकालनी है तो बारा इंटू एक्स करूंगा बराबर ओके आगे क्या कहा गया है कि अगर इसमें 36 वर्सी जोड़ दिया है तो जो आयू हो जाती है वो तेरा हो जाती है तो मैं अगर यह तो टोटल जो होगी वो विद्ध्यातियों की शंक्या होगी अगर मैं इसम जो और साथ आयू निकल रही है बुर निकल रही है तेरा इंटू एक्स प्लस बन एक्स प्लस बन क्यूं की है मैंने देखो यह तो टोटल जो विद्ध्याति वो अब एक और जोड़ा है तो मैंने वन कर दिया है तो जब इसका मल्टिप्लाइ करूंगा तो दरसल इसी के ब इसमें क्या कहा गया है कि 37 वर्स यह और जोड़ती जाती है तो दरसल जो निकलती है तो पहले विद्ध्यातियों की संख्याति एक्स उसमें एक और संख्या जोड़े गई मैंने सिच्छक जोड़ा गया बन तो मैं इसका मल्टिप्लाइ कर दूंगा तो यह तो यहां से दे तो तेरा एक्स मैंसे माइनस हो जाएंगे तो एक्स वरावर कितना हो जाएगा 37 माइनस के 13 तो यह आजाएगा 24 तो 24 जो है विद्ध्यातियों की संक्या है इसका अंसर आजाएगा फस्ट ऑप्शन चले अगला कुशन देख लेते हैं अगला कुशन में क्या कहा है कि एक पेपर सीट का छेटपल दिया हुआ है 240 बर्ग सेंटिमीटर उसका परमाप दिया हुआ है 68 तो इसकी लंबाई और चोड़ाई याद करनी है आपको इस कुशन में कुछ नहीं करना आपको सिर्फ फॉ तो लंबाई गुणा चोड़ाई आप देखोगे यहाँ पर पहले में देखोगे तो बारदून 24 यानि आपका छेटपल तो आ रहा है आपका परिमाप भी जो हैंने कितना आना चाहिए 68 परिमाप क्या होता है 2 इंटू एल प्लस भी तो जब आपको देखोगे यह कितना हो ओके तो इस तरीके से आप उप्सें से भी चेक करें तो बाकी आपको मैं बता दूं कि एल इंटू बी इसकल टू फोटी अगर मैं मैं थट की बात करूं तो यह दरसल चेत पर दिया हुआ है और परिमाप दिया हुआ है 2 इंटू एल प्लस भी बरावर 68 तो यहां से एल प् पर कि इसको जोड़ने पर जो है वो 34 आना चाहिए तो आप देखोगे एक ही ऑप्शन ऐसा मिल ला है जो 34 इसे जोड़ने पर और यह भी ऑप्शन मिल रहा है ऐसे बात नहीं है दूसरा जो फोर्ट ऑप्शन है यह भी मिल रहा है 34 बाकि अगर औरों की बात करें तो और लगता है पर आपको जो है वो छेटपल भी देखना पड़ेगा तो छेटपल कितना आना चाहिए 240 तो चाहुदा तो जब आप यहां से देखोगे कि 240 जो है जब इसको मल्टिप्ला करोगे तो 240 नहीं आ रहा है यह कितना चाहुदा दुनी 282 तो आपको चाहिए 240 तो आप इसे जो है लास्ट का जो ऑप्शन हो जाएगा इसका अंसर आ जाएगा इसमें जो ऑप्शन दिया हुए यह गलत दिया हुआ है इसका दरसल ऑप्शन होगा जो फोर्ट होगा क्यूंकि आप देखोगे यहां पर 34 जो है 34 इंटू करोगे तो 68 जो है वो छेटपल आ जाएगा इसका और 240 यह जो है इनका मल्टिप्ला करोगे तो 240 जो है वो छेटपल निकलाएगा तो इस तरीके से इस कुस्षन को स्रॉल्प करना था बागी इस थोड़ा लंबा हो जाएगा तो आपको वीडियो अच्छे लगा हो तो लाइक और जरू कीज़ेगा और जो लोग हमारा चैनल पहली बात देख रहे हो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बैल आइकन को पर क्लिक कर लाए जिससे की जब भी मैं वीडियो फ्लूट कर और तब तक लिए थेंक्यू जाते जाते लाइक और जरू करते जाएगा